नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीएम Hemant के लिए सीबीआई जांच का आदेश दे सकता है Jharkhand हाईकोर्ट। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के लिए आज जीने मरने का दिन है। बता दें, Jharkhand हाईकोर्ट आज उनके खिलाफ सीबीआई जांच का आदेश दे सकता है। हेमंत सोरेन पर खनन मंत्री रहते हुए अपने नाम पर खदान लीज लेने के संगीन आरोप लगे हैं, जिसे अदालत पहले ही मिसयूज ऑफ पोस्ट पद का दुरुपयोग कह चुकी है। जबकि खान विभाग के सचिव आईएएस पूजा सिंघल भ्रष्टाचार और मनी लॉन्ड्रिंग में लिप्त पाई गई है। अभी वे प्रवर्तन निदेशालय की गिरफ्तार में है। बता दें, जांच एजेंसी ने कोर्ट में हड़कंप मचाने वाले दस्तावेज पेश कर दावा किया है कि पूजा सिंघल के भ्रष्टाचार में सत्ता शीर्ष की भूमिका संदिग्ध है। ईडी को इस मामले में कई पुख्ता सबूत मिले हैं। सरकार के पक्षकार सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील कपिल सिब्बल हेमंत सोरेन का बचाव करेंगे। इस मामले की सुनवाई उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन की अदालत में होगी, जो सुबह 10 बजे विशेष सुनवाई के लिए यह हाई प्रोफाइल मामला सूचीबद्ध है। Jharkhand फुटबॉल संघ के विवाद पर मंत्री मिथिलेश बोले, मामले का हुआ पटाक्षेप। Jharkhand में खेल की अपार संभावना है। राज्य सरकार खिलाड़ियों को लगातार प्रोत्साहित कर रही है, साथ ही खिलाड़ियों के बेहतर भविष्य को लेकर काफी प्रयासरत है। बता दें, Jharkhand फुटबॉल संघ के अध्यक्ष राज्य के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा है कि ऑल इंडिया फुटबॉल एसोसिएशन ने Jharkhand फुटबॉल संघ को मान्यता दिया है। अब फुटबॉल की सभी गतिविधियों पर संघ बेहतर तरीके से ध्यान रखेगा। साथ ही उन्होंने कहा है कि अगर कोई अन्य संघ किसी प्रकार का दावा करता है तो वो मान्य होगा। राज्य में अब फुटबॉल संघ को लेकर चल रहे सभी तरह के विवादों पर पटाक्षेप हो गया है। कोरोना का प्रिकॉशन डोज लेने में Jharkhand के लोग नहीं ले रहे रुचि। Jharkhand के लोग पैसा खर्च कर कोरोना टीका लेने में रुचि नहीं दिखा रहे हैं। इस कारण राज्य में प्रिकॉशन डोज का आंकड़ा बढ़ नहीं रहा है। राज्य में 18 से उनसठ साल के दो करोड़ सात लाख नौ हजार तीन सौ उनचालीस लोगों को पैसा खर्च कर प्रिकॉशन डोज देना होगा, लेकिन अब तक सिर्फ बारह हजार चार सौ पंचानवे लोगों ने ही प्रिकॉशन डोज लिया है। ज्ञात हो कि राज्य के 12 जिलों में प्रिकॉशन डोज का टीका लगना शुरू हो गया है। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़े के अनुसार पूर्वी सिंहभूम में छः हज़ार आठ सौ संतानवे, Ranchi में अट्ठाईस सौ चौरानवे, धनबाद में इक्कीस सौ पचहत्तर लोगों ने टीका लिया है। Jharkhand के सरकारी स्कूल अब हरे रंग में दिखेंगे। Jharkhand के करीब पैंतीस हजार सरकारी स्कूल भवनों का रंग फिर से बदलेगा। स्कूल भवनों को हरा और ऑफ व्हाइट रंग से रंगा जाएगा। दरवाजे व खिड़की भी हरे रंग के होंगे। विद्यालयों के रंग रोगन में अब वेदर कोट का उपयोग किया जाएगा। रंग रोगन को लेकर बिंदुवार जानकारी जिलों को दे दी गई है। निर्देश के अनुरूप प्रक्रिया पूरी करने को कहा गया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग जगरनाथ महतो के निर्देश पर ऐसा किया जा रहा है। फिलहाल विद्यालय भवनों का रंग गुलाबी है, वहीं दरवाजा व खिड़की अभी गोल्डन ब्राउन रंग के हैं।
गुमला की इडली बेचने वाली बनी मुखिया। Jharkhand पंचायत चुनाव के पहले चरण का नतीजा आ रहा है। बता दें, अब गांव की सरकार की असली हकीकत देखने को मिल रही है। कोई इडली बेचकर जीविका चलाने वाली महिला प्रत्याशी चुनाव जीतकर मुखिया बनी है, तो कोई जलसहिया भी मुखिया पद पर निर्वाचित हुई है। इसके अलावा गरीबों के कारण धान और बैल बेचा और जनता की उम्मीदों पर खरा उतरकर मुखिया बने हैं। यहाँ ऐसे ही विजयी प्रत्याशियों की गाथा बता रहे हैं जो गरीबों में रहकर मुखिया चुनाव जीत चुके हैं। बोकारो रामगढ़ से बनारस कोलकाता तक आठ लेन एक्सप्रेसवे 200 किलोमीटर तक। भारत राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण की कोलकाता में बुधवार से आरंभ हुई दो दिवसीय रीजनल कॉन्फ्रेंस में Jharkhand की लगभग 500 किलोमीटर की नई सड़क परियोजना पर फोकस रहा है। बता दें, इन परियोजनाओं में बनारस से कोलकाता वाया बोकारो रामगढ़ लगभग 200 किलोमीटर की आठ लेन एक्सप्रेसवे पर जल्द काम शुरू करने को लेकर प्रेजेंटेशन दिया गया। 500 किलोमीटर की नई परियोजना में 350 किलोमीटर ग्रीन फील्ड क्षेत्र में बनेगी। इसके अलावा करीब 150 किलोमीटर सड़कें दो से चार लेन की हो जाएगी। आईएएस पूजा सिंघल फिर बेहोश हुई। भ्रष्टाचार के संगीन मामले में ईडी के हाथे चढ़ी Jharkhand की खान उद्योग सचिव आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल की तबीयत एक बार फिर से बिगड़ गई है। अचानक वो फिर से पूछताछ के दौरान ही अचेत हो गई। उन्हें सीने में जलन और बेचैनी होने की शिकायत के बाद तुरंत ही डॉक्टर को इमरजेंसी कॉल की गई, जिसके बाद डॉक्टरों ने ईडी हेडक्वार्टर पहुंचकर पूजा सिंघल के स्वास्थ्य की गहन जांच की। उनका ब्लड प्रेशर काफ़ी बढ़ा हुआ है। डॉक्टरों ने उन्हें दवाइयाँ दी है, उन्हें आराम करने की सलाह दी गई है। अभी उनकी हालात स्थिर है। बाबूलाल का भाग्य लिखने कोलकाता जा रहे स्पीकर। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी की विधानसभा की सदस्यता पर खतरा मंडरा रहा है। स्पीकर न्यायाधिकरण में उनके खिलाफ दल बदल मामले में जल्द फैसला आ सकता है। जानकारी के अनुसार विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो इसे लेकर तैयारी में जुट गए हैं। वे विधानसभा के अधिकारियों से इस संबंध में मंत्रणा कर चुके हैं। उन्होंने विधिक जानकारों से भी इस संदर्भ में मशविरा किया है। सूत्रों के मुताबिक अंतिम निर्णय लेने के पूर्व विधानसभा अध्यक्ष कोलकाता जाकर कानून के जानकारों से सलाह लेंगे। Jharkhand में इंस्पेक्टर राज सरकार के आदेश से हड़कंप। Jharkhand राज्य कृषि उपज और पशुधन विपणन विधेयक 2022 को अस्थायी रूप से समाप्त करने के लिए federation of Jharkhand chamber of commerce and industries ने मुख्यमंत्री को पत्र सौंपा है। चैम्बर अध्यक्ष धीरज तनेजा ने कहा है कि राज्यपाल द्वारा विधेयक को राज्य सरकार के पास वापस लौटाया जाना यह दर्शाता है कि इस विधेयक की अव्यवहारिकता से आम जन प्रभावित होंगे। इस विधेयक के प्रभावी होने से राज्य में खाद्य वस्तुओं की कीमतों में बेतहाशा मूल्य वृद्धि होगी। साथ ही इस विधेयक के माध्यम से प्रभावी होने वाले कृषि शुल्क की आड़ में भ्रष्टाचार एवं इंस्पेक्टर राज के प्रोत्साहन की आशंका भी रहेगी। उपभोक्ताओं को महँगाई से बचाने के लिए ही पिछली एक माह से राज्य के खाद्यान्न व्यापारियों द्वारा विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है, जो राज्य के विकास के लिए सही नहीं है। ईडी कार्यालय पहुँची हजारीबाग की महिला। ईडी की लगातार चल रही कार्रवाई के बाद अब आम लोगों में भी जाँच एजेंसी के प्रति विश्वास बढ़ता जा रहा है। ईडी की बढ़ती लोकप्रियता के बाद हजारीबाग की एक महिला चंचला देवी बुधवार की दोपहर ईडी के दफ्तर में अपनी शिकायत लेकर पहुँची थी। उन्होंने बताया है कि उनकी 400 एकड़ जमीन पर एनटीपीसी कब्जा करना चाहता है। इसमें नौकरशाह व स्थानीय विधायक अंबा प्रसाद भी उनकी कोई मदद नहीं कर रही। हालाँकि चंचला देवी को ईडी ने कोई मदद नहीं मिली। ईडी ने उन्हें कोर्ट जाने की सलाह दी है। ईडी कार्यालय से निराश होकर बाहर निकली चंचला देवी ने रोते हुए सरकार से न्याय की गुहार लगाई है। धन्यवाद।